तो आज हम डिस्कस करेंगे अभी IMPORTANT RIVERS OF INDIA। जैसे कि आप जानते हो कि इंडिया में बड़े सारे रिवर्स बहते हैं, उनमें से आज हम डिस्कस करेंगे सबसे इम्पोर्टेंट इंडस रिवर सिस्टम को, यानी कि जो इंडस रिवर और उसकी सहायक नदियाँ। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि इंडस रिवर, जिसको हम सिंधु रिवर भी कहते हैं, और सिंधु और सिंधु के साथ उसकी कुछ सहायक नदियाँ जैसे कि झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज। और फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे गंगा रिवर सिस्टम, लेकिन सबसे पहले आज हम डिस्कस करेंगे इंडस रिवर। जैसे कि आप जानते हो कि इंडस रिवर जो है भारत की एक प्रमुख नदी है और जो कि निकलती है, जिसका उद्गम स्थल यानी कि ओरिजिन ऑफ द इंडस जो कि तिब्बत में है, तिब्बत मानसरोवर लेक के पास। तो वहाँ से तिब्बत से होती हुई लद्दाख से गुजरती हुई फिर पाकिस्तान में चली जाती है, वहाँ से बहती हुई फिर अरेबियन सी में, कराची के पास अरेबियन सी में जाके इसका फॉल होता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि इंडस का जो ओरिजिन है वो तिब्बत में है, तिब्बत में मानसरोवर लेक के पास। और इसका जो फॉल है यानी कि यहाँ पे ये गिरती है तो ये गिरती है अरेबियन सी है, जिसे हम अरब सागर भी कहते हैं। तो इंडस की एक प्रमुख सहायक नदी है जिसका नाम है झेलम। और जैसे आपको पता है कि झेलम जो है ये इसका उद्गम स्थल यानी कि ओरिजिन है इसका कश्मीर में। कश्मीर में एक जगह है वेरीनाग, तो वेरीनाग से निकलती है और ये फॉल करती है चेनाब में। तो इंडस रिवर सिस्टम की सबसे इम्पोर्टेंट और उसकी सबसे लंबी जो एक सहायक नदी है, ट्रिब्यूटरी है, उसको बोलते हैं चेनाब। चेनाब का उद्गम स्थल ओरिजिन भारत में ही है और भारत में हिमाचल में, हिमाचल में एक बारालाचा से निकलती है और ये इंडस रिवर सिस्टम में इंडस रिवर की सबसे बड़ी सहायक नदी है। उसके बाद जो इस सिस्टम में रावी नदी आती है, इसका भी उद्गम स्थल हिमाचल में है, रोहतांग पास के पास, और ये भी गिरती है चेनाब में। उसके बाद इस रिवर सिस्टम में एक और प्रमुख नदी आती है ब्यास, इसका भी उद्गम स्थल हिमाचल में ही है और हिमाचल से ये निकलती है रोहतांग पास के आसपास से, वहाँ से होती हुई ये भी कहाँ गिरती है, ये आके मिलती है सतलज के साथ। और आपको बता दें ये जो सतलज नदी है ये निकलती है तिब्बत से, तिब्बत से होती हुई ये एंटर करती है हिमाचल में और हिमाचल से होती हुई फिर आगे चली जाती है ये पंजाब में, और पंजाब से होती हुई चली जाती है ये पाकिस्तान में, और वहाँ जाके ये मिल जाती है चेनाब से। वहाँ ये सारी नदियाँ जिसे हम, जिससे पंजाब बनता है, जिसे हम कह सकते हैं कि आगे इंडस में गिरती हैं और इंडस फिर आगे जाके अरेबियन सी में। तो एक बार फिर से हम इसको एक बार कर लेते हैं। तो सबसे प्रमुख नदी है इंडस, जिसे हम सिंधु भी कहते हैं, और सिंधु की सहायक नदियों में झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज। झेलम जो कि बेरीनाग से निकलती है, चेनाब जो कि बारालाचा से, रावी रोहतांग पास से, ब्यास भी उसी के आसपास से, रोहतांग पास के आसपास से, सतलज निकलती है तिब्बत से। तो I hope so कि आपको इंडस रिवर सिस्टम के बारे में थोड़ा सा पता चल गया होगा। तो मैं अपने अगले वीडियो में इंडस रिवर सिस्टम के जितनी भी नदियां हैं इनकी लंबाई, इनकी लेंथ के बारे में बताऊंगा और साथ में इनके ऊपर जितने भी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद उसके अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Ganga river system. So thank you.